Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। विटामिन सी फेस सीरम सबका फेवरेट होता है ये पावर पैक सीरम, because इसकी क्वालिटी ही इतनी बढ़िया होती है। Vitamin-C Serum बहुत से मल्टी बेनिफिट्स हमारे को डिलीवर करता है, जैसे हमारे फेस पे कोलेजन बूस्टिंग का काम करता है, जिससे रिंकल्स और फाइन लाइंस बिल्कुल दूर रहते हैं। हमारे को एक radiant skin देने का काम करता है। dark spots और ब्लेमिशेस, जिससे हमारा फेस बिल्कुल पैची लगता है, उसको बिल्कुल दूर रखने का काम करता है। Vitamin-C Serum बहुत से आते हैं मार्केट में। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें मैंने best vitamin C serums के बारे में बताया हुआ है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहें, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं और एक परफेक्ट वाला Vitamin-C Serum अपने लिए खरीद सकते हैं। अब आपने Vitamin-C Serum खरीद लिया, अपनी skin टाइप के अकॉर्डिंग खरीद लिया। अब बात आती है कि आपको उसको यूज करना आता है या फिर कहें आपको पता है कैसे उसको यूज किया जाए कि आपको बेस्ट मिले। ऐसी बहुत ही चीजें हमारे को फॉलो करनी होती है while using a vitamin C serum, because उसके अंदर बहुत से एक्टिव इंग्रेडिएंट डाले जाते हैं और अगर आप थोड़ी गलती कर लो ना तो आपको उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा या फिर कहीं वो आपको नुकसान भी दे सकता है। हम आपको आज बताने वाले हैं ऐसी गलतियां जो आप अवॉइड कर सकते हो while using a vitamin C face serum, ताकि आपको ये ना बोलना पड़े कि ये तो बहुत ही घटिया सीरम है और आप यही बोलो बेस्ट सीरम एवर, इससे बढ़िया सीरम मैंने आज तक यूज ही नहीं किया। आपके ये वर्ड्स रहे उसके लिए आपको ये वीडियो पूरी एंड तक देखनी पड़ेगी और वो गलतियां अवॉइड करनी पड़ेगी जो बहुत से लोग कॉमनली करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं five mistakes to avoid while using a vitamin C face serum. Mistake number one, mixing it with retinol और नायासिनामाइड। जो नायासिनामाइड होता है वो form of vitamin B three होता है और जो रेटिनॉल होता है वो बनता है विटामिन ए से। अब विटामिन सी, विटामिन ए और विटामिन बी थ्री ये तीनों ही एक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं और एक दूसरे की गुडनेस को कैंसिल आउट करते हैं अगर हम इनको मिक्स कर दें। तो आपने मेक श्योर करना है कि जब भी आप ये इंग्रेडिएंट यूज करो आपने इनको मिक्स नहीं करना। एक तरीका होता है हर चीज को यूज करने का। अब ऐसा नहीं आपने अभी विटामिन सी लगाया फिर आपने रेटिनॉल लगा लिया या नायासिनामाइड लगा लिया, आपकी skin को कोई बेनिफिट ही नहीं होगा। या फिर यह भी हो सकता है आपके फेस पर रेडनेस हो जाए जो आप बिल्कुल भी नहीं चाहोगे, आपके फेस पे ब्रेकआउट्स भी हो सकते हैं। बेस्ट तरीका यही होता है आप एक ऑर्डर में इन सबको यूज करो। सबसे बेस्ट अगर मैं कहूं, जैसे सपोज आपने Vitamin-C Serum लगाया है तो आपने अराउंड थर्टी मिनट्स का गैप तो रखना ही रखना है before using the next active ingredient and vice versa. अगर रेटिनॉल लगाया है तो तीस मिनट का गैप रखना है Vitamin-C Serum यूज करने के लिए। नायासिनामाइड और रेटिनॉल भी आपस में रिएक्ट करते हैं because ये दोनों ही एक्टिव इंग्रेडिएंट है। तो आपने मेक श्योर करना है जब भी आप Vitamin-C Serum यूज करो, आप एक चीज दिमाग में रखो, आप बहुत पोटेंट इंग्रेडिएंट यूज कर रहे हो जो कि बहुत एक्टिवली वर्क कर सकता है आपकी skin में, बट अगर आप उसको इन इंग्रेडिएंट साथ मिक्स करोगे तो वो कोई गुडनेस नहीं देना, उल्टा आपकी skin को नुकसान दे सकता है। Mistake number two, not storing it at the right place. Vitamin C serum एक बहुत एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है, तो आपने मेक श्योर करना है आपने उसको सन में तो गलती से भी नहीं छोड़ना। एक जो वार्म रूम होता है ना, जैसे बंद रूम होता है, बहुत गर्म होता है, वहां पे भी आपने Vitamin-C Serum को बिल्कुल नहीं छोड़ना है।
Because vitamin C serum बहुत इजीली रिएक्ट कर जाता है और ऑक्सीडाइज हो जाता है और उसकी सारी गुडनेस खो जाती है। तो आपने मेक श्योर करना है, पहले तो आप मेक श्योर करो कि जब Vitamin-C Serum लाते हो उसको रेफ्रिजरेटर में ही रख लो, उससे बढ़िया तो कुछ कर ही नहीं सकते। बट अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं है तो आप उसको एक कूल रूम में रखो, एक ड्राई प्लेस में रखो। आप मेक श्योर करो वो सीरम आपका ऐसी जगह स्टोर है जहां नॉर्मल रूम टेम्परेचर है, ज्यादा गर्मी नहीं होनी चाहिए। अगर ज्यादा गर्म होगा एटमॉस्फेयर तो वो ऑक्सीडाइज हो ही जाएगा और आपको कोई गुडनेस नहीं देगा। Mistake number three, not using a sunscreen after vitamin C serum. Vitamin C serum एक बहुत स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो आप 100% श्योर हो सकते हो वो वर्क तो करेगा ही करेगा। तो अगर आप एक Vitamin-C Serum लगाते हो और बाहर निकल जाते हो विदाउट अप्लाइंग अ सनस्क्रीन, मैं 100% श्योर हूं बहुत से लोग इस बात से रिलेट कर पाएंगे, उनको पता ही नहीं होगा कि सनस्क्रीन लगाना मैंडेटरी पार्ट होता है आफ्टर अ Vitamin-C Serum. जब आप सन में निकलते हो ना तो Vitamin-C Serum आप सोचो जब आप स्टोर ही नहीं कर सकते सन में, तो आपकी skin में जब वो लगा हुआ है और आप सन में निकल गए हो तो वो ऑक्सीडाइज तो होगा ही होगा। आपकी skin का क्या है, वो येलोइश और ऑरेंज टर्न हो जाएगी और वो बहुत डल अपेयर होगी। तभी लोग बोलते हैं कि मेरा तो Vitamin-C Serum लगाने के बाद फेस डल हो जाता है। आपका फेस डल नहीं होता, आपका सीरम ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो आप मेक श्योर करो जब भी आप बाहर निकलो आपने सनस्क्रीन लगानी ही लगानी है after applying a vitamin C serum, और वो भी होनी चाहिए ब्रॉड स्पेक्ट्रम वाली और नॉन कोमेडोजेनिक, ताकि आपके वो पोर्स को क्लॉग भी ना करे और आपको यूवीए और यूवीबी रेज दोनों से प्रोटेक्ट करे। Mistake number four, skipping it sometimes और नॉट यूजिंग इट रेगुलरली। ये एक बहुत बड़ी गलती होती है जो लोग करते हैं। skin केयर सिर्फ खरीदने पे आपका काम खत्म नहीं होता, वहां तो बल्कि आपका काम शुरू होता है। आपने जितना भी वक्त लगाया है, जितना भी पैसा लगाया है, वो सब जीरो हो सकता है अगर आप उस प्रोडक्ट को रेगुलरली यूज नहीं करोगे। आज लगाया, कल नहीं लगाया, परसों लगा लिया, इससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। मैं अपनी शॉप पे भी कस्टमर्स को यही बोलता हूं, आपका प्रोडक्ट खरीदना इज द ईजीएस्ट पार्ट। आपने पैसे निकाले, प्रोडक्ट खरीद लिया, बट अगर आप कुछ मैजिकल देखना चाहते हो ना अपनी skin के साथ, उसको रिलीजियसली आपने यूज करना पड़ेगा, अपने skin केयर पे टाइम देना ही पड़ेगा। ज्यादा वक्त नहीं लगता देखो लगाने में, बट एक कंसिस्टेंसी जरूरी होती है हर चीज में। आप कोई भी काम करते हो अगर कंसिस्टेंटली नहीं करोगे ना उसके रिजल्ट्स नहीं मिलने वाले। And same goes for the vitamin C serum. Vitamin C serum अगर आप रेगुलरली यूज करोगे ना, सिर्फ थ्री टू फोर वीक्स यूज करके देख लो, आपको अपनी skin में विजिबल डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा, प्रोवाइडेड आप उसको रेगुलरली यूज करो। आपकी skin को भी ना हैबिट हो जाती है एक चीज की, अगर आप उसको रेगुलरली लेते रहते हो लेते रहते हो तो आपकी skin भी अडेप्ट कर जाती है उस इंग्रेडिएंट के साथ और आपकी skin में वो रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाता है। बट अगर आप अपनी skin को आदत ही नहीं डालोगे, आज लगाया कल नहीं लगाया, तो आदत पड़ेगी कहां से, और आदत नहीं होगी तो उसकी गुडनेस आपको प्रॉपरली नहीं मिल पाएगी और आपका बढ़िया वाला जो ग्लो आप चाह रहे हो वो आपको नहीं मिल पाएगा। इससे पहले हम अपनी वीडियो के साथ आगे बढ़े, अगर आपने हमारी वीडियो यहां तक देख लिया, होपफुली आपको थोड़ी सी तो पसंद आई होगी। आप चाहें तो हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नीचे जाकर वो सब्सक्राइब बटन पे प्रेस करो और साथ में आएगी नोटिफिकेशन बेल, उस पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लो। उससे आपको बेनिफिट क्या होगा, हमारी सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा आपको सबसे पहले। ये पार्ट बहुत जरूरी होता है, अगर आप नोटिफिकेशन बेल प्रेस नहीं करोगे ना तो आपको अगली बार नोटिफिकेशन मिलेगा नहीं और आप वीडियो शायद मिस कर दोगे। अब हम बढ़ते हैं आगे अपनी मिस्टेक नंबर फाइव, जो कि है सबसे ज्यादा जरूरी। Finally mistake number five, composition and formula.
ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एक Vitamin-C Serum लेने से पहले। अगर वो सीरम की क्वालिटी बढ़िया नहीं होगी तो बेस्ट रिजल्ट्स कहां से मिलेंगे, चाहे रेगुलरली भी यूज कर लो। आपने देखा होगा बहुत से brand ना मेंशन करता हूं उसके ऊपर परसेंटेज कितनी है Vitamin-C Serum की, तो आपने ध्यान देना है वो brand ही लो जिसके अंदर ऊपर मेंशनड है कि अंदर Vitamin-C Serum की क्वांटिटी कितनी है। आइडियल कॉम्पोजिशन होता है 2% से 20%। आपने एक चीज का और भी ध्यान रखना, आजकल ना बहुत चल रहा है कि एक्स्ट्रा क्वांटिटी डालनी है just to be different. Brands innovation करने के चक्कर में इतना ज्यादा क्वांटिटी डाल देते हैं Vitamin-C Serum की कि वो आपकी skin को नुकसान दे जाती है। तो आपने मेक श्योर करना है वो 20% तक ही हो, अगर उससे ज्यादा है तो वो आपके लिए सही नहीं है। जैसे कि आप जानते हो हर चीज एक सही क्वांटिटी में ही आपको फायदा देती है। अगर आप जाके देखो कि मुझे सबसे ज्यादा क्वांटिटी वाला Vitamin-C Serum दे दो तो हो सकता है वो आपकी skin साथ रिएक्ट कर जाए और आपको ब्रेकआउट्स की प्रॉब्लम हो जाए। तो मेक श्योर करो जब भी आप Vitamin-C Serum लेने जाओ उसके कॉम्पोजिशन जरूर देखो, और उसके साथ अगर आपको विटामिन ई मिल जाए सी के साथ तो उससे बढ़िया कॉम्बो तो हो ही नहीं सकता। सी आपको देगा ग्लो, dark spots पे वर्क करेगा, और जो विटामिन ई है ना वो कमाल का हाइड्रेशन देता है। काफी ब्रांड्स मार्केट में आ चुके हैं। अगर आप एक परफेक्ट वाला vitamin C plus E serum लेना चाहते हैं आप हमारे इन नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको एक परफेक्ट वाला vitamin C plus E serum भी दे देंगे। अगर आपको एक प्योर Vitamin-C Serum लेना है ना तो वो भी हमारे पास available है विद द बेस्ट कॉम्पोजिशन। तो ये थी कुछ ऐसी कॉमन मिस्टेक्स जो लोग करते हैं Vitamin-C Serum यूज करते हुए। आप कौन सी वाली गलती रिपीटेडली कर रहे थे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं जिनके पास एक Vitamin-C Serum तो है बट आपने अक्सर उनको बोलते हुए सुना यार ये तो कोई फायदा ही नहीं देता, क्या पता इनमें से वो गलती कर रहे हो। आपने एक चीज और कर सकते हो, आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो अपने Vitamin-C Serum के साथ। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं कि आपके फ्रेंड को वो पसंद आए तो आपको भी वही पसंद आएगा। आप आराम से एक्सपेरिमेंट करो, बस कॉम्पोजिशन का ध्यान दो जो मैंने जस्ट आपको पॉइंट नंबर 5 में बताया है। जब आपको एक brand और एक कॉम्पोजिशन सूट कर जाए उसको स्टिक करो। लोग ये गलती भी करते हैं, स्टिक ही नहीं करते एक प्रोडक्ट के साथ, बदलते रहते हैं। अगर एक skin केयर आपको सूट कर गया है ना उस पर स्टिक करो तभी बेस्ट रिजल्ट्स मिलेगा। एक प्रोडक्ट की जब आपको आदत हो जाती है ना वो लॉन्ग रन में आपको बहुत ज्यादा फायदा देता है। And on the other side अगर आप प्रोडक्ट बदलते ही रहोगे ना आपको कभी बेनिफिट्स नहीं मिलेगा। आपको कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करना हो, हम ऑल इंडिया डिलीवरी करते हैं, डिलीवरी की डिटेल्स मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.